Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और जैसा कि आपको पता है, रेलवे टेक्नीशियन वैकेंसी का डिटेल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं, लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था। आ, केवल एक ही सीबीटी होगा इस बार, आ, दो सीबीटी नहीं होंगे और सिलेबस को भी चेंज किया गया है। तो अभी हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में देखने वाले हैं सभी इक्कीस आरआरबी में कितनी कितनी वैकेंसी है, आईटीआई वालों के लिए कितनी वैकेंसी है, साथ ही जो बीएससी वालों के लिए Grade-1 की कितनी वैकेंसी है और पूरा डाटा मैंने यहाँ पे प्रिपेयर किया है। बहुत आसानी से आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। पांच ऐसे कौन से Zone हैं जिनमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। और कंपटीशन की अगर बात करें तो ज़बरदस्त कंपटीशन देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर टेक्नीशियन की वैकेंसी आप देखेंगे कुछ Zone में नाम मात्र की ही वैकेंसी है एएलपी की तरह, और आ, उसके अंदर भी कुछ वैकेंसीज पे ट्वेल्थ वाले भी एलिजिबल हैं, यानी कि जो एसएनटी वाली Post है वहाँ पर आईटीआई के साथ साथ ट्वेल्थ वाले भी एलिजिबल हैं। तो कंपटीशन नो डाउट बहुत बढ़िया रहने वाला है। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं Zone वाइज सभी इक्कीस आरआरबी का डाटा, और उसके बाद आप लोग आइडिया लगा पाएंगे कि इस Zone से आपको अप्लाई करना चाहिए। बाकी ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं, यहाँ पर जो Technician Grade-1 वाली ये जो वैकेंसी है इसमें एक न्यू सब्जेक्ट ऐड हुआ है जो कि basics of computer and application है, 20 नंबर का। और मैं आपको बता दूं, I think railway के इतिहास में पहली बार कंप्यूटर को इतने हाई वेटेज के साथ जो है वो ऐड किया गया है किसी सिलेबस में। अभी तक कंप्यूटर वगैरह रेलवे एग्जाम्स में नहीं आता था। तो ये जो आपके 20 नंबर का कंप्यूटर है इसकी प्रिपरेशन आपको अलग से करनी होगी। और इसकी प्रिपरेशन के लिए आप किरण पब्लिकेशन की objective computer knowledge and literacy ये वाली बुक को जो है कंसीडर कर सकते हैं। 1690 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। SSC, CGL, CHSL, MTS, Delhi police, IBPS, SBI, NDA, CDS सभी के जो क्वेश्चन है कंप्यूटर के वो इस बुक में आपको देखने को मिल जाते हैं। तो रेलवे के लिए आप इस बुक को कंसिडर कर सकते हैं। ये वाली बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाती है, आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर ईजिली अवेलेबल भी रहती है। बाकी इसका डायरेक्ट लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं सभी आरआरबी का डाटा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये यहाँ पर Zone है, उसके बाद यहाँ पर ये जो वाली वैकेंसी है ये आईटीआई वाले जो स्टूडेंट हैं उनकी वैकेंसी है, और इधर ये बीएससी वालों की वैकेंसी है, यानी कि ये जो वैकेंसी है ये Grade-3 की है और ये आपकी Grade-1 की वैकेंसी है। और इधर मैंने ये टोटल लिखा है। सबसे पहले बात करें अहमदाबाद की, तो छः सौ सतासी टोटल जो Post है Grade-3 की है और 74 Post Grade-1 की है। टोटल 761 पदों पर अहमदाबाद में वैकेंसी आई है। अजमेर की बात करूं, चार सौ तिरपन Post आईटीआई वालों के लिए है Grade-3 की, 69 Post यहां पर Grade-1 के लिए है, टोटल Post 522 आई है। बेंगलोर की बात करूं, देखो मात्र 98 Post है आईटीआई वालों के लिए Grade-3 की और 44 Post यहां पर Grade-1 की रहने वाली है। बेंगलोर से अगर टोटल की बात करें तो 142 पदों पर ये वैकेंसी आई है। भोपाल की बात करूं, तीन सौ पदों पर जो है Grade-3 की वैकेंसी है आईटीआई वालों के लिए और 79 पोस्ट यहाँ पर बीएससी वालों के लिए रहने वाली है, जो Grade-1 की वैकेंसी है। टोटल चार सौ बावन पदों पर वैकेंसी आई है। भुवनेश्वर की बात करूँ, 138 पद हैं आईटीआई वालों के लिए और 12 पद हैं यहाँ पर Grade-1 के बीएससी वालों के लिए। टोटल 150 पदों पर वैकेंसी आई है। बिलासपुर में सात सौ छियासठ पद हैं आईटीआई वालों के लिए, पिचानवे पद हैं बीएससी वालों के लिए। टोटल 861 पदों पर ये वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। चंडीगढ़ की अगर बात करें तो एएलपी की तरह यहाँ पे भी वैकेंसीज बहुत कम है, मात्र छियासी वैकेंसी है आईटीआई स्टूडेंट के लिए। और इसमें आपको बता दूँ एसएनटी भी इंक्लूड है, यानी कि ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट भी इसी में इंक्लूड रहेंगे। 25 वैकेंसी है Grade-1 के लिए बीएससी वालों के लिए। टोटल 111 वैकेंसी चंडीगढ़ से देखने को मिली है। तो बहुत ही कम वैकेंसी चंडीगढ़ में देखने को मिली है और कंपटीशन यहाँ पे बहुत अच्छा रहेगा। चेन्नई की मैं बात करूँ तो थोड़ा ठीक ठाक पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। सात सौ पिचासी टोटल पोस्ट है आईटीआई वालों के लिए। 48 यहाँ पर जो पोस्ट हैं वो रखी गई है बीएससी वालों के लिए, यानी कि Grade-1 की है। टोटल 833 पदों पर ये वैकेंसी है। आगे बात करें गोरखपुर की, 146 पदों पर आईटीआई वालों के लिए है। 59 पोस्ट यहाँ पर, अ, बीएससी वालों के लिए Grade-1 की रखी गई है। 205 पदों पर टोटल वैकेंसी है। गुवाहाटी की बात करूँ, 608 पद है आईटीआई वालों के लिए। उसके बाद 16 पद है यहाँ पर, अ, बीएससी वालों के लिए, यानी Grade-1 के लिए। टोटल 624 पदों पर है। जम्मू की बात करूं तो जम्मू में आप देखिए यहाँ पर चंडीगढ़ से ज़्यादा वैकेंसी है, 256 पद हैं आईटीआई और ट्वेल्थ वालों के लिए, बाकी 35 पद हैं यहाँ पर Grade-1 के बीएससी वालों के लिए और टोटल 291 पदों पर ये वैकेंसी आई है। कोलकाता की मैं बात करूँ, 432 पद आईटीआई वालों के लिए रखे गए हैं Technician Grade-3 के, 74 पद हैं Grade-1 के लिए बीएससी वालों के लिए, 506 पदों पर टोटल ये वैकेंसी है। मालदा की बात करें, 258 पद हैं आईटीआई वालों के लिए Technician Grade-3 के, 17 जो पोस्ट है वो Grade-1 वालों के लिए है और 275 पदों पर ये टोटल वैकेंसी आई है। मुंबई की अगर मैं बात करूँ, 1132 पद हैं और सबसे ज़्यादा वैकेंसी भी मुंबई ही में ही आई है। अभी मैं आपको 5 जोन भी बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए जान लो सबसे ज़्यादा वैकेंसी मुंबई में आई है, 1132 है आईटीआई वालों के लिए, Grade-3 के, एक सौ बावन पद यहाँ पर Grade-1 की बीएससी वालों के लिए हैं। टोटल 1284 पदों पर मुंबई से ये वैकेंसी आई है। आगे बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर मुजफ्फरपुर की, तो 105 पद यहाँ पर रहेंगे आईटीआई वालों के लिए और उसके बाद 8 पद हैं यहाँ पर बीएससी वालों के लिए Grade-1 के लिए, टोटल 113 पद हैं। पटना में 220 पोस्ट हैं आईटीआई वालों के लिए और केवल एक पोस्ट है Grade-1 की बीएससी वालों के लिए। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं 221 पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में 207 पद हैं आईटीआई और ट्वेल्थ वालों के लिए, 131 पद हैं यहाँ पर बीएससी वालों के लिए, टोटल 338 पदों पर वैकेंसी आई है। रांची की बात करूँ, 321 पद आपको देखने को मिलेंगे आईटीआई ट्वेल्थ वालों के लिए, 29 पद हैं बीएससी वालों के लिए यानी कि Grade-1 के लिए, टोटल 350 पदों पर वैकेंसी आई है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग यहाँ पर सिकंदराबाद में छः सौ अड़सठ पद हैं आईटीआई और ट्वेल्थ वालों के लिए, 76 पद यहाँ पर जो है आपके रहने वाले हैं जो Technician Grade-1 की वैकेंसी है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 744 पदों पर वैकेंसी आई है। सिलीगुड़ी में 65 पद हैं आईटीआई ट्वेल्थ वालों के लिए, 18 पद हैं बीएससी वालों के लिए, टोटल 83 पदों पर वैकेंसी है। और सबसे जो कम वैकेंसी है वो सिलीगुड़ी में ही है, मैंने मेंशन किया है यहाँ पे मिनिमम वैकेंसी सिलीगुड़ी में ही है। लास्ट तिरुवनंतपुरम की बात करें, दो पद हैं आईटीआई ट्वेल्थ वालों के लिए, तीस पद हैं बीएससी वालों के लिए, टोटल दो सौ अठहत्तर पदों पर ये वैकेंसी आई है। अगर हम टोटल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर बात करें आईटीआई और ट्वेल्थ वालों को मिलाकर तो आठ हज़ार बावन पद हैं, एक हज़ार बानवे पद जो है वो बीएससी वालों के लिए हैं, ग्रेड वन के लिए टोटल नौ हज़ार एक सौ चवालीस पद हैं। तो देखो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है नंबर एक पर आता है मुंबई, टोटल यहाँ पर ग्यारह सौ बत्तीस आई और ट्वेल्थ वालों के लिए, एक सौ बावन यहाँ पर बीएससी वालों के लिए ग्रेड वन की और बारह सौ चौरासी पदों पर ये वैकेंसी आई है। नंबर दो की बात करूँ तो नंबर दो पर आपका यहाँ पर बिलासपुर है, टोटल आठ सौ इकसठ पदों पर वैकेंसी आई है, सात सौ छियासठ आई और ट्वेल्थ वालों के लिए है और पचानवे पद यहाँ पर जो है ग्रेड वन के बीएससी वालों के लिए रहने वाले हैं। नंबर तीन पर अगर बात करें तो नंबर तीन पर जो आपका जोन आता है वो है चेन्नई, सात सौ पिचासी पद हैं आईटीआई और ट्वेल्थ वालों के लिए, अड़तालीस पद हैं बीएससी वालों के लिए ग्रेड वन के, टोटल आठ सौ तैंतीस पदों पर ये वैकेंसी आई है, ये नंबर तीन पर है। अगर बात करते हैं नंबर चार की तो नंबर चार पे आपका अहमदाबाद है, छः सौ सतासी पद है आईटीआई ट्वेल्थ वालों के लिए, चौहत्तर पद हैं बीएससी वालों के लिए, सात सौ इकसठ पदों पर ये टोटल वैकेंसी आई है। और उसके बाद नंबर पाँच की अगर मैं बात करूँ तो नंबर पाँच पर सिकंदराबाद है, छः सौ अड़सठ पद I T twelfth वालों के लिए हैं, छिहत्तर पद हैं बीएससी वालों के लिए ग्रेड वन के, टोटल सात सौ चवालीस पदों पर वैकेंसी आई है। तो अगर आप इसको थोड़ा एलपी से कंपेयर करोगे तो सिकंदराबाद में एलपी की तरह ही ठीक ठाक वैकेंसी है, मुंबई में भी एलपी की तरह ठीक ठाक वैकेंसी है। उसके बाद बात करें चेन्नई में यहाँ पर थोड़ा अच्छी वैकेंसी आई है, बिलासपुर में आप देख सकते हैं दूसरे नंबर पर है बिलासपुर और एएलपी में ये बिलासपुर पहले नंबर पर था। बाकी अहमदाबाद में यहाँ पे छः सौ सतासी I T वालों के लिए और चौहत्तर जो है बीटेक डिप्लोमा और बीएससी वालों के लिए सात सौ इकसठ पद हैं, तो ये चौथे नंबर पर है। और मिनिमम मैंने आपको बता दिया है, मिनिमम वैकेंसी है सिलीगुड़ी में मात्र तिरासी टोटल वैकेंसी है। और उसके अलावा आप लोग अपनी कैटेगरी वाइज भी जरूर देख सकते हैं। तो आ, किसी भी जोन में अप्लाई करने से पहले आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अपनी कैटेगरी वाइज भी जरूर देखें। बाकी कल मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं कैटेगरी वाइज भी बता दूंगा कहाँ पे सबसे ज़्यादा और कहाँ पे सबसे कम वैकेंसी है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कोई आपकी डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।